नौ हज़ार करोड़ का ipo और दो लाख करोड़ इकट्ठा कर लिया कंपनी ने। सुनकर हैरानी हो रही है ना? चलिए इसी टॉपिक पर बातें करते हैं, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपकी अपने ही चैनल invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं zomato के रिगार्डिंग। zomato के ऊपर बातचीत काफ़ी ज़्यादा होगी। rakesh jhunjhunwala जी ने एक इंटरव्यू में काफ़ी कुछ कहा है, उनके बारे में बातचीत करेंगे। बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए, आपने zomato में अप्लाई किया है नहीं किया है वो साइड बातें हैं, बट यहाँ से आप वो चीज़ें सीख पाओगे जो आगे आने वाले stocks पे आप अप्लाई कर सकते हो। आप सीख सकते हो, समझ सकते हो कि अप्लाई ipo को अप्लाई करने के पहले क्या चीज़ें देखनी चाहिए, कैसे करना चाहिए, है ना। सब कुछ डिटेल में चर्चा करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। दो दिनों में, दो से तीन दिनों में दो लाख करोड़ रुपए इकट्ठे हो गए और आप कहते हो कि इंडिया के पास पैसा नहीं है। चलिए ये दिखाते हैं आपको। दो लाख करोड़ में से अगर दस परसेंट भी मैं मान लूँ कि रिटेल कोटा में था, तो वैसे दस परसेंट है तो दस परसेंट लोगों ने तो अप्लाई किया नहीं होगा, है ना। कम से कम नहीं तो आ, बहुत ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया होगा। लाख, एक लाख करोड़ मान लीजिए आप, हो सकता है आ, एक लाख करोड़ नहीं हो तो पचास हज़ार करोड़ हो सकता है हमारा आम आदमियों का, आपका और मेरा, है ना। सोचो इतना पैसा रिटेल इन्वेस्टर्स लगा रहे हैं। चलिए बातचीत करते हैं। झुनझुनवाला कह रहे हैं, rakesh jhunjhunwala जो कि हमारे इंडिया के big bull है, वो कह रहे हैं भैया न्यू एज ipo, जो नए ipo आ रहे हैं ना, I will make more money in metals. कह रहे हैं कि जो ये ipo आ रहे हैं उनसे ज़्यादा पैसा हम मेटल्स और बैंकिंग के stocks में, नॉर्मल stocks में बना सकते हैं। ये जो अभी प्राइमरी मार्केट का खेलना चल रहा है ना, वो काफ़ी कठिन हो गया है बड़े इन्वेस्टर्स के नज़रिए से, जैसे कि rakesh jhunjhunwala के नज़रिए से। जिस तरह से clean science double, G R infra double, मतलब हर बंदे के माइंड में अब सिर्फ और सिर्फ ipo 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 दिख रहा है। और अगर मैं बात करूँ, ये जो zomato है एक स्टार्टअप, एक यूनिकॉर्न स्टार्टअप जो कि कम समय में बहुत मुकाम हासिल कर लिया, लेकिन उसके आगे पीछे उसके काम करने का तरीका, उस लॉजिक और कंपटीशन, इन सब चीज़ों को अवॉइड करते हुए हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स सिर्फ और सिर्फ नाम से zomato को अप्लाई कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे जो भी बातें करूँगा मेरे तरफ से कोई भी बात नहीं आएगी, सब के सब rakesh jhunjhunwala ने जो बातें कही हैं वही बातें मैं यहाँ आपको बताना चाहता हूँ। हो सकता है वो गलत भी हो सकते हैं, हो सकता है वो सही भी हो सकते हैं, इसलिए स्टार्टिंग में ही मैं कह दे रहा हूँ कि ब्लाइंडली फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। चीज़ों को सीखिए, समझिए, अप्लाई कीजिए, रिसर्च कीजिए खुद और फिर डिसीजन लीजिए, है ना। अभी zomato की बात करें तो यहाँ पर इन्होंने क्या रखा है, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आऊँगा और यहाँ पर देखेंगे हम तो यहाँ पर आ, एक सेकंड भाई मेरे, यस, यहाँ पे देखेंगे, आ, Rakesh Jhunjhunwala believes he can make more money investing in shares of metals. यहाँ पर मेटल्स एंड बैंकिंग के stocks में वो ज़्यादा पैसा बना सकते हैं न्यू एज टेक्नोलॉजीज कंपनीज में निवेश करने से ज़्यादा। मतलब न्यू एज कंपनी जैसे कि zomato हो गया, और अगर पेटीएम की बात कर ले, पेटीएम हो गया है ना, पॉलिसी बाजार हो गया। यहाँ पर कह रहे हैं I don't go there this party, मतलब इस पार्टी में वो नहीं जाएंगे न्यू एज आईपीओज में, will pop some time. यहाँ पे सम टाइम के लिए पॉप हुआ पड़ा है ये। यहाँ पे कह रहे हैं एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था मोतीलाल ओसवाल की तरफ से और यहाँ पर एसेट मैनेजमेंट की तरफ से फ्राइडे को, उसमें ये सारी बातचीत हुई है। तो यहाँ पर उन्होंने कहा है कि ये जो है भैया, पेटीएम हो गया, और यहाँ पर पेटीएम ने भी अभी रेड ड्राफ्ट को फिल कर दिया है, मोबी की भी हो गया, zomato हो गया, पॉलिसी बाजार हो गया, इन सब भीड़ में वो नहीं जा रहे। यहाँ पर ह्यूज रिस्पॉन्स जरूर मिला है, कहाँ से, फ्रॉम जो नए इन्वेस्टर्स हैं, जो यूथ है उनसे। कैसे? हर एक यूथ को zomato के बारे में पता है, क्यों? क्योंकि वो ज़रूर कुछ ना कुछ मंगाता है, चाहे वो चिकन हो, चाहे वो मैगी हो, चाहे वो पास्ता हो, राइट। वहाँ पे ऑर्डर ज़रूर करता है और उसके बारे में पता है। और साथ में जितने भी डिलीवरीज बॉय हैं सबने डीमैट अकाउंट खुलवाए होंगे कि भाई हमारी कंपनी का शेयर आ रहा है, हम तो अप्लाई करेंगे ही, चौदह हज़ार ही लगना है। इस चौदह हज़ार को लगते लगते अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो यहाँ पे खुद ही उन लोगों ने लिखा है, तो मैं थोड़ा सा सॉरी यहाँ नहीं, यहाँ पे उन्होंने खुद लिखा है कि यहाँ पे the online food aggregator IPO received bid worth of two lakh crore. यहाँ पर तीन दिनों में दो लाख करोड़ रुपए उठा लिया, जबकि ipo का साइज जो है सिर्फ नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर करोड़ का है। तो सोचिए, मतलब यहाँ पे एक चीज़ तो समझ में आ रहा है कि मिलने के चांसेस तो बहुत ज़्यादा कम हैं, लेकिन यहाँ पे एक लाइन बहुत खतरनाक ऐड किया गया है, issue deficit being a loss making entity. मतलब एक नुकसान उठाने वाली कंपनी के पीछे लोग इतने ज़्यादा पागल हुए हैं, इतने ज़्यादा पागल हुए हैं कि दो लाख करोड़ इकट्ठा कर लिया गया। अब एक चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आया, यहाँ पे देखिए इन चीज़ों को आप डिकोड करोगे तभी समझ में आएगा। अब इसको अगर डिकोड करें तो यहाँ पे लॉस मेकिंग एंटिटी का नाम आया है सामने। It mean कि rakesh jhunjhunwala का कहना है भैया कंपनी तो लॉस बना रही है, कंपनी तो आज तक पैसे ही नहीं कमा पाई, जो कंपनी खुद नहीं पैसे कमा पा रही है वो आपको कैसे, बहुत सारे महारथी आएंगे बोलेंगे आपको स्टार्टअप के बारे में नहीं पता है, आपको यूनिकॉर्न है ये नहीं पता है, वो नहीं पता है, है ना, ये आने वाले टाइम में अमेजोन बन सकता है। बहुत सारे लोगों का ऐसा कमेंट आएगा। तो मैं आपको बता दूं मेरे भाई, सेवेंटी रुपीज़ का आ रहा है ना, मान लेते हैं एक सौ चालीस पे खुल जाएगा, डबल हो जाएगा। वैसे है नहीं, ट्वेंटी परसेंट का अभी जीएमपी चल रहा है, ग्रे मार्केट प्रीमियम जो चल रहा है ट्वेंटी परसेंट का मतलब चौदह रुपये यहाँ से बढ़ सकता है, चौरासी रुपये पे खुल सकता है। लेकिन एक एग्जाम्पल लेते हैं, मान लेते हैं एक सौ चालीस पे खुल जाता है।
मैं फिर भी नहीं खरीदूंगा। 300 पे चला जाएगा, मैं फिर भी नहीं खरीदूंगा। मैं रिजल्ट्स देखूंगा, रिजल्ट्स में प्रॉफिट आएगा, 500 का भी मुझे मिल जाएगा ना तो भी मुझे मंजूर है, मैं 500 में खरीद लूँगा और 5000 के लिए वेट कर लूँगा, ठीक है ना। मुझे 70 रुपये में खरीद के 5000 तक का वेट नहीं करता, मुझे 500 पे खरीद के 5000 का वेट करना है। बस मेरे रूल्स ये हैं कि मैं जो भी स्टॉक्स लेता हूँ, जो भी कंपनियाँ लेता हूँ, मैं जुआ नहीं खेलता हूँ, मैं rakesh jhunjhunwala नहीं हूँ मेरे भाई, मैं एक आम आदमी हूँ। <coughs> rakesh jhunjhunwala बहुत सारे चीज़ों में गलत हुए हैं, बहुत सारे जगह पे गलत हुए हैं, चाहे जेपी एसोसिएट्स की बात कर ले, और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, चाहे आप वीआईपी की बात कर ले, है ना, लॉस में बेचा उन्होंने। तो यहाँ पे बट उन्होंने rakesh jhunjhunwala, ऐसा नहीं कि rakesh jhunjhunwala बाय कर रहे हैं, वहाँ पे इन्होंने मना ही किया है अपने आप को। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि मेरे भाई अगर आप, मैं थोड़ा सा नीचे आऊँ, ये देखिए यहाँ पर वो कह रहे हैं, आ, ये जो कंपनी है, थोड़ा सा और नीचे जाऊँगा, आपको मैं एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा, तो मैं थोड़ा सा और नीचे आऊँगा, ठीक है ना। हाँ देखिए यहाँ पे आ जाता हूँ मैं, और यहाँ पे उन्होंने कहा है कि भाई ये स्टॉक जो है ना नीचे जाने को 60% है, और ये देखिए the big bull said the see 20% upside, ऊपर सिर्फ 20% दिख रहा है बट डाउन साइड 60% पोटेंशियल रखता है ये किस चीज़ के लिए, नीचे जाने के लिए। तो भाई और इन्होंने ये भी कहा है this is driven by discounting next 15 year he added यहाँ पे। तो भाई मेरे यहाँ पर नीचे जाने को 60% है, अगर स्टॉक नीचे गिरता है तो 60% तक करेक्ट हो सकता है, लेकिन ऊपर जाने को 20%। देखिए उन्होंने साफ कहा है भैया वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हाई लग रहा है, इस कंपनी का इतना पावर नहीं है, मतलब इतना इसका वैल्यू नहीं है जितना वैल्यू का ये कंपनी स्टॉक लेके आया है अपना, जितना लेके आया है। तो सारे जो भी, अ, स्टार्टअप्स हैं, टेक स्टार्टअप्स हैं, या फिर हम बात करें जो भी नए स्टार्टअप्स की आई पी ओज आ रही हैं, जैसे मोबी कीवी हो गया, मोबी कीवी क्या है यार, दस दस रुपए के लिए रेफरल के लिए दस दस रुपये दे देते हैं कि उसको रेफर करो 10 रुपये देंगे, उसको रेफर करो 10 रुपये देंगे। आज वो भी ipo लेकर आ रहे हैं। तो कुल मिला जुला के मैं वही कहूँगा मेरे भाई कि अपना दिमाग लगाइएगा, एकदम जल्दबाजी मत करिएगा कि मार्केट में लिस्ट हुआ, सेकेंडरी मार्केट में लिस्ट हुआ, अगर आपको नहीं मिला तो आपने खरीद लिया लाख रुपए का, 2 लाख का, 5 लाख का, 10 लाख का, सबके सब ट्रैप हो सकते हो। बहुत सोच के समझ के रिजल्ट देख के थोड़ा महंगा मिल जाएगा वो मंजूर है, लेकिन हमेशा अपना दांव जो है कमाने वाली कंपनी पे लगाना। rakesh jhunjhunwala का ये वर्डिंग था जो मैंने आप सबके साथ शेयर किया। और भी बहुत कुछ है, अगर आप पूरे आर्टिकल को पढ़ोगे तो आपको मिलेगा, यहाँ पर काफ़ी कुछ इन्होंने बताया हुआ है। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे अगर आप चाहो तो देख सकते हो, पढ़ सकते हो। देखिए यहाँ पर काफ़ी कुछ ऐड किया है उन्होंने, आप चाहो तो इन सबको ही पढ़ सकते हो। बाकी इतना ही इस वीडियो में था। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। अब जब भी ipo अप्लाई करना, कंपनी का प्रोफाइलिंग, कंपनी का कामकाज का तरीका, कंपनी का प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट, सारा कुछ देखना है। Thank you.